Common words from newspaper with Hindi day four. इस वीडियो सीरीज में आप सीख रहे हैं उन शब्दों को which are very frequent in the newspaper and which are often repeated. तो ये आपकी हेल्प करेगा newspaper को समझने में, क्योंकि ये बार-बार वर्ड्स आपके newspaper में रिपीट होते हैं। इसके पहले क्लास वन हुए हैं, यानी वन टू थ्री, तीन क्लासेस हैं। मैं चाहूंगा कि आप लोग जाइए प्लेलिस्ट में, और प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे मिल जाता है। तो जैसे ही आज प्लेलिस्ट में जाइएगा, उस प्लेलिस्ट पे आपको सारे वर्ड्स, सारे वीडियो क्लासेज मिल जाएंगी, तो उसको आप देखिए और नोट डाउन करिए। आज का पहला वर्ड है वीन अवे। वीन अवे का मतलब होता है दूर करना, to gradually stop using और डूइंग समथिंग। अगर कोई इंसान किसी चीज को धीरे-धीरे करके छोड़ रहा है, बंद कर रहा है उसका इस्तेमाल, तब हम उसके लिए इस्तेमाल करते हैं वीन अवे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा स्ट्रोल। स्ट्रोल का मतलब होता है चहलकदमी करना, a slow walk for pleasure, यानी जब आप खाना वगैरह खा करके थोड़ी देर कभी टहलना पसंद करते हैं, that is called stroll. Next है स्लाइटली। स्लाइटली का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा या कुछ हद तक। लाइक like अगर आप सेंटेंस में इस्तेमाल करेंगे तो ये हम कह सकते हैं कि I slightly agree with you, मैं आपसे थोड़ा थोड़ा सहमत हूं। बुश, बुश का मतलब होता है झाड़ी। ग्रास्प, ग्रास्प का मतलब होता है पकड़ या कसकर पकड़ना, मतलब टाइटली किसी चीज को होल्ड करना। नेक्स्ट है हमारा बज। बज का मतलब होता है हिलाना या हिलना, यानी बेसिकली कोई चीजें धीरे धीरे हिल रही है, that is called buzz. Pant, P A N T, pant का मतलब होता है दम फूलना या हांफना। अब यहां पर हम गलती क्या करते हैं कि एक वर्ड है पी ए एन टी एस, ये वर्ड और ये वर्ड दोनों अलग वर्ड है। यहां पर दम फूलना या हांफना है, जबकि पैंट्स का मतलब है वो क्लोथ से जो आप पहनते हैं। और ये कभी भी, ये कभी भी पैंट नहीं होता है, ये हमेशा क्या होता है, पैंट्स होता है। नेक्स्ट है हमारा टैंटेड। टैंटेड का मतलब होता है बिगड़ा हुआ, दूषित, खराब या दागी। ये ज्यादातर हम इस्तेमाल करते हैं पॉलिटिकल लीडर के लिए, यानी कुछ लीडर्स होते हैं जो अपने पार्टी को छोड़ के किसी दूसरी की पार्टी में चले जाते हैं, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं टैंटेड वर्ड का। नेक्स्ट है टर्न आउट, बाहर निकलना या बाहर आना, ठीक है। मतलब कहने का हुआ कि हम उस चीज को लेकर पहले अनजान थे, लेकिन अब वो चीजें सबके सामने आ गया। जैसे अगर कह सकते हैं कि he turned out to be a policeman, मतलब वो एक पुलिस निकला, यानी in English it is to be discovered to be, यानी कोई चीज निकलना, कोई चीज लोगों को पता चलना। इंपोस्टर, इंपोस्टर का मतलब होता है ढोंगी या बहुरूपिया, जिसके बहुत सारे रूप होते हैं, उसको हम कहते हैं इंपोस्टर। नेक्स्ट है हमारा कॉप। कॉप का मतलब होता है पुलिस अधिकारी। ज्यादातर ये आपको Newspaper में ही वर्ड लिखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारा एक्सटॉर्ट। एक्सटॉर्ट का मतलब होता है धमकी देकर मांगना या जबरदस्ती वसूल करना। तो ये वर्ड आपको कहां मिलेंगे, जहां पे रंगदारी वगैरह आप समझते होंगे, तो रंगदारी मांगी जाती है। आप न्यूज वगैरह में सुनते हैं कि कुछ गुंडे बदमाश किस्म के लोग होते हैं, वो किसी से पैसे ऐंठते हैं या धमकी देकर के पैसे मांगते हैं या जबरदस्त, अ, जबरदस्ती वसूली करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कम्यूटर। कम्यूटर का मतलब होता है नियमित आने जाने वाला। A person who regularly travel between home and work, यानी एक जगह से दूसरे जगह जाने वाला और सेम इस जगह से वापस आने वाला। ठीक है, तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं कम्यूटर। क्या इस्तेमाल करते हैं? कम्यूटर। जैसे मान लीजिए आप ऑफिस से घर जाते हैं और घर से ऑफिस आते हैं, that is called you are a commuter. क्या कह सकते हैं आपको कि आप एक कम्यूटर हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा थ्रेटन। थ्रेटन का मतलब होता है धमकाना या डांटना, टपक, आ, डपटना। तो ये ज्यादातर ये भी हम आ, कुछ जो एक्सटॉर्ट मांगने वाले लोग होते हैं उन्हीं से सुनते हैं थ्रेटन, और कहीं और भी किसी लड़ाई झगड़ा होता है तो वहां पर भी इस्तेमाल आपको मिल जाएगा। इम्प्लिकेट, इम्प्लिकेट का मतलब होता है फंसाना या अपराध में फंसाना। जनरली होता है कि आपने वो काम नहीं किया लेकिन किसी ने आपको फंसा दिया, तो that is called implicate. Next है ड्रग पेडलिंग। ड्रग पेडलिंग का मतलब होता है ड्रग तस्करी। और जब आप ड्रग पेडलर सुनते हैं तो जब ई आर लगा देते हैं, P E double D L E R, तो ड्रग पेडलर का मतलब हो गया उस चीज को करने वाला, यानी ड्रग तस्करी करने वाला, that becomes drug peddler. Next है हमारा रिवील। रिवील का मतलब होता है बताना। जनरली वैसी चीजें जो पहले छुपी हुई थी, पहले रहस्य थी, पहले सीक्रेट था, लेकिन अब वो लोगों को पता चल गया। इंटरसेप्ट का मतलब होता है रोकना या बीच में रोकना। आपने मैथमेटिक्स पढ़ा होगा तो ऐसा रिलेट करता हूं, एक वर्ड वहां पर भी आता है आपका। नेक्स्ट है हमारा फ्रिस्क। फ्रिस्क का मतलब होता है उछल कूद करना या टटोल कर तलाशी लेना। जैसे आप कहीं आजकल इतना सिक्योरिटी हो गया है, कहीं भी आप जाते हैं तो आपको हैंड, हैंड्स अप करने के लिए कहा जाता है, ऊपर हाथ करने के लिए, और फिर आपकी क्या ली जाती है, तलाशी ली जाती है। तो वहां पर हम इस्तेमाल करते हैं फ्रिस्क। नेक्स्ट है आपका बिलोंगिंग्स। बिलोंगिंग्स का मतलब होता है माल या सामान, यानी anything which like you have, जो चीजें आपके पास है उसके लिए हम यूज करते हैं वर्ड बिलोंगिंग्स।
नेक्स्ट है हमारा लिकर। लिकर का मतलब होता है मदिरा या शराब। आपने सुना ही होगा, अभी हाई प्रोफाइल केस भी चल रहा है, लिकर केस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा सीज। सीज का मतलब होता है जब्त करना या अपने कब्जे में लेना। नेक्स्ट वर्ड है हमारा स्नैच। स्नैच का मतलब छीनना। ये आप वैसे न्यूज, अ, आर्टिकल्स में देखते हैं जब लाइक, अ, कोई लेडीज का लाइक कोई ज्वेलरी वगैरह उनसे क्या कर लिया जाता है, छीन लिया जाता है, तो उस आर्टिकल में आपको ये वर्ड जरूर मिलेंगे। अनआइडेंटिफाइड का मतलब होता है अज्ञात। ये अनआइडेंटिफाइड बैग हो सकता है, यानी इसके बाद टर्म यूज कर लेते हैं हम, बैग हो सकता है, कोई ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई मोबाइल फोन हो सकता है, कोई लाइक, uh, आइडेंटिफ-, uh, अनआइडेंटिफाइड बॉडी हो सकता है। तो यहाँ पर ये टर्म आपको, uh, न्यूज आर्टिकल में देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा मिसक्रिएंट। मिसक्रिएंट का मतलब होता है परेशान करने वाला या गैर कानूनी काम करने वाला, जिसको आप अपराधी के तौर पर भी देखते हैं। तो ये कभी-कभी आस पड़ोस में लोकल झगड़े जब हो जाते हैं ना, तो उस तरह के आर्टिकल आपको आएंगे, तो ये मिसक्रिएंट वर्ड आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है हमारा नेटिव। नेटिव का मतलब होता है मूल निवासी, जो आप जिस जगह से हैं, जैसे मैं भारत का मूल निवासी हूं तो I am native here. Suspect, suspect का मतलब होता है जनरली संदिग्ध व्यक्ति, बट सस्पेक्ट कुछ भी हो सकता है, ठीक है, बट ज्यादातर इसका इस्तेमाल किस चीज के लिए करते हैं हम, व्यक्ति के लिए करते हैं। फ्ली, फ्ली का मतलब होता है फरार हो जाना, जैसे बैंक से पैसे लेकर के कुछ लोग फरार हो जाते हैं तो वहां पर हम यूज करते हैं फ्ली। एक गलती करते हैं हम लोग लिखते समय कि फ्ली के साथ लोग अवे लगा देते हैं। ध्यान रखिएगा, फ्ली के साथ अवे वर्ड नहीं आता है। अगर अवे लगाना है तो आप इसके लिए इस्तेमाल करिएगा रन अवे। क्या यूज करिएगा, रन अवे। नेक्स्ट है हमारा स्पॉट। स्पॉट का मतलब होता है स्थान, यानी कोई चीज जिस जगह पर घटित होता है उस जगह को क्या यूज करते हैं हम, स्पॉट के तौर पे। नेक्स्ट है इनिशिएट। इनिशिएट का मतलब होता है शुरू करना। इनिशिएट मीन्स शुरू करना, कोई चीज स्टार्ट करना, यानी स्टार्ट का ये क्या हो गया, सिनोनिम्स हो गया। नेक्स्ट है हमारा वर्थ। वर्थ का मतलब होता है कीमत, या इसका एक मतलब होता है लायक। जैसे कहते हैं ना कि ये न्यूज सुनने लायक है, ये बुक पढ़ने लायक है, देन हम इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं, this book is worth reading, यानी एक एडजेक्टिव के जैसा इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट है हमारा पोज। पोज का मतलब होता है ढोंग या दिखावा, यानी कि जो आप लोगों को करके दिखाते हैं दैट इज पोज। क्लेवरली का मतलब होता है होशियारी से, सिंपली ये एक आपका एडवर्ब है। नेक्स्ट है आपका टिप ऑफ। टिप ऑफ का मतलब होता है अग्रिम सूचना या गुप्त सूचना। जनरली आप सीरियल वगैरह में या इवन रियल लाइफ में भी आपने देखा होगा, पुलिस का कुछ गुप्तचर लोग होते हैं और वो सूचना जो, अ, पुलिस को देते हैं उसको हम कहते हैं टिप ऑफ। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ड्विंडल। ड्विंडल का मतलब होता है कम होना, to become smaller in size और अमाउंट और फ्यूअर इन नंबर, यानी किसी चीज की जो नंबर है या अमाउंट है वो धीरे धीरे घटना होता है, दैट इज कॉल्ड ड्विंडल।
आई होप ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई। तो डे फाइव हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे एंड uh, आप वीडियो को share जरूर करिएगा ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के बीच में, और डे फाइव जरूर आ जाएगा आपके सामने। चलिए धन्यवाद आप सभी का, और वीडियो को लाइक share जरूर करिए।